केम छो पब्लिक। तो आज हम करने वाले हैं जे डबल ई 2024 में पूछा गया सीक्वेंस एंड सीरीज चैप्टर का एक क्वेश्चन। तो देखते हैं कौन सा क्वेश्चन दिया हुआ था। If A B C are the AP, A P के लिए सीक्वेंस दी हुई है ए बी एंड सी। दूसरी सीक्वेंस हमको दी गई है A plus one B C plus three are in GP. दूसरी जो सीक्वेंस है वो दी हुई है G.P में। Are the arithmetic mean of A, B and C is equal to हमको दिया गया है is equal to 8. Arithmetic mean दिया हुआ है 8. Then the value of cube of geometric mean of A, B, C वो हमको इन चारों में से क्या होगा वो फाइंड आउट करना है। तो A, B, C का मीन फाइंड करना है, जियोमेट्रिक मीन, उसका मतलब ये हुआ कि ए b c की वैल्यू सबसे पहले फाइंड आउट करनी है। तो वो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। हमको यहाँ पे ए b c किसमें दिया हुआ है, A.P में दिया हुआ है। एंड दूसरे डिटेल यहाँ पे ये दी हुई है कि arithmetic mean of A B and C is क्या है, 8 है। चलिए ए b c दिया हुआ है A.P में एंड arithmetic mean इसका मतलब A plus B plus C is upon three is equal to क्या दिया हुआ है, 8 दिया हुआ है। चलिए 8 को यहाँ पे थ्री को मल्टीप्लाई में ले लेते हैं तो A plus B plus C is equal to क्या हो जाएगा, 8 इंटू थ्री यानी कि 24। ये मिल गया अपने को। ये जो सीक्वेंस है वो दी हुई है A.P में, इसका मतलब हमको पता है कि two B is equal to क्या होगा, ए प्लस सी होता है, यानी कि ए एंड सी का सम बी से ट्वाइस करेंगे उसके इक्वल होगा। तो यहाँ पे ए प्लस सी यानी कि ए प्लस सी की जगह पे हम टू बी लिख सकते हैं। Therefore two B plus B तो था ही इज इक्वल टू 24, यानी कि ये मिलेगा three B is equal to 24, यानी 3 से डिवाइड होगा तो बी इज इक्वल टू क्या मिल जाएगा अपने को, 8 मिल जाएगा। चलिए दूसरी डिटेल हमको क्या दी हुई है, दूसरा यहाँ पे हमको दिया गया है कि A plus one B and C plus three sequence दी हुई है किस में, G.P में। अभी G.P में हमको पता है कि मिडल टर्म का स्क्वायर उसके आगे वाली एंड पीछे वाली का मल्टीपल में होता है, यानी कि A plus one into C plus three होता है।
चलिए बी स्क्वायर, बी, बी की वैल्यू पता है 8, 8 का स्क्वायर होता है 64 is equal to, इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। सबसे पहले ए से मल्टीप्लाई होगा तो A C plus three A plus three C into one C plus three मिलेगा। यहाँ से अगर हम सी को सब्जेक्ट बनाए तो c is equal to क्या हो जाएगा, to be minus A. B की जगह पे क्या पुट कर देते हैं 8, यानी कि c is equal to मिल जाएगा 16 माइनस ए। तो ये जो 16 माइनस ए मिला उसकी वैल्यू यहाँ पे पुट कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, 64 is equal to A into 16 minus A plus three A plus 16 minus A plus three. Simplify कर देते हैं इसको तो क्या मिलेगा, 64 is equal to ये हो जाएगा 16 a minus A square plus three A plus 16 minus A plus three. Simplify कर देते हैं इसको तो मिलेगा 64 is equal to 16 ए है यहाँ पे, यहाँ पे थ्री है, थ्री ए है, sixteen A plus three A यानी कि nineteen A, nineteen A minus A यानी कि एटीन ए, स्क्वायर एक ही टाइम से मतलब minus A square, sixteen plus three यानी कि मिलेगा 19, यानी कि प्लस 19। इसको हम इस साइड सामने की साइड ले लेते हैं तो क्या मिलेगा, 64 minus eighteen A minus minus plus A square plus है तो nine minus nineteen is equal to zero. इसको सिंप्लीफाई फॉर्म में लिख सकते हैं तो लिख सकते हैं ऐसा eighteen A square minus eighteen A, sixty four minus nineteen मिलेगा फोर्टी फाइव यानी कि plus forty five is equal to zero. A square minus eighteen A plus forty five is equal to zero, इसको फैक्टराइज कर देते हैं तो क्या मिलेगा, a square minus fifteen A minus three A plus forty five is equal to zero लिख सकते हैं। इन दोनों में से ए कॉमन तो ए आ गया बाहर, ए माइनस फिफ्टीन, इन दोनों में से माइनस थ्री कॉमन तो मिला a minus fifteen is equal to zero. इसके दो फैक्टर हमको मिल गए a minus three and a minus fifteen is equal to zero, तो ए इज इक्वल टू मिल गया three and a is equal to मिल गया फिफ्टीन। ए की दो वैल्यू मिल गई। हमारे पास सी का इक्वेशन था c is equal to sixteen minus A, हमारे पास इक्वेशन था c का c is equal to sixteen minus A, तो यहाँ पे दोनों बार वैल्यू पुट कर देते हैं। जब हम ए की जगह पे थ्री पुट करेंगे तो c is equal to मिलेगा थर्टीन एंड जब c is equal to a is equal to fifteen put करेंगे तो c is equal to मिलेगा वन।
तो यहाँ पे दो केस पॉसिबल होंगे। बी की वैल्यू तो हमको पता है, बी इज इक्वल टू क्या है, बी इज इक्वल टू तो 8 है, तो तीनों वैल्यू तीनों केस के लिए। अभी हमको फाइंड करता है, करना है जियोमेट्रिक मीन का क्यूब। जियोमेट्रिक मीन हमको पता है G M is equal to क्या होता है, A into B into C का अंडर रूट, लेकिन 3 टाइम्स मतलब कि 1 बाय 3। इसका भी क्यूब मतलब 3, मतलब 3 3 कैंसिल, मतलब A into B into C हमको फाइंड करना है। चलिए इन तीनों का मल्टीपल यानी कि 3 इंटू 13 इंटू 8 क्या मिलेगा, ये मिलेगा अपने को 312। एंड इसका मल्टीपल करेंगे यानी कि 1 इंटू 15 इंटू 8 यानी कि ये मिलेगा 120। लेकिन हमारे पास ऑप्शन 120 है नहीं, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, 312, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर होगा या फर्स्ट वाला जो कि करेक्ट वाला है।